नमस्कार दोस्तों, मैं प्रशांत कुमार शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel Gargi classes पर। आज की करंट अफेयर्स की क्लास के पीडीएफ नोट्स आपको हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड करने को मिल जाएंगे, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो शुरू करते हैं हम 27 मई 2020 के प्रमुख राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रमों पर आधारित हमारी आज की क्लास के जो बिंदु, जिनमें हमारा सबसे पहला टॉपिक है ईएसआईसी सामाजिक सुरक्षा योजना में नामांकन में आठ लाख इक्कीस हज़ार की वृद्धि दर्ज की गई है। तेईस मई 2020 को कर्मचारी राज्य बीमा निगम अर्थात एम्प्लॉइज स्टेट इंश्योरेंस कॉरपोरेशन का जो पेरोल डेटा जारी किया गया और जिसके अंदर जो सूचना आई है, जिसमें जो आंकड़ों के अंदर जो बताया गया है कि लगभग आठ लाख इक्कीस हज़ार नए सदस्य ईएसआईसी सामाजिक सुरक्षा योजना में शामिल हुए हैं। इस जो ये जो आंकड़े हैं इन्हें जारी किया गया है राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय यानी एनएसओ के द्वारा, और इन आंकड़ों के अनुसार 2018-19 में जो योजना के जो कस्टमर्स हैं वो 14.9 मिलियन थे और मार्च 2020 के अंदर इनकी संख्या बढ़कर के 38.3 मिलियन हो गई, जो लगभग ढाई गुना की वृद्धि कही जा सकती है। इसके अलावा जो एनएसओ जो यानी राष्ट्रीय सांख्यिकी जो कार्यालय है उसकी जो रिपोर्ट में कई सामाजिक सुरक्षा योजनाओं जैसे कि पीएफआरडीए और ईपीएफओ, जिनके पूरे नाम pension fund regulatory and development authority, और ईपीएफओ का जो पूरा नाम है वो है एम्प्लॉयज़ प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन, इनके डेटा भी जारी करने का कार्य एनएसओ का ही है। राज्य कर्मचारी बीमा कॉरपोरेशन जो है यह केंद्रीय श्रम और रोजगार मंत्रालय के अधीन एक स्वायत्त कॉरपोरेशन है। यह कर्मचारियों के जो बीमा है उसका प्रबंधन करता है, जिसकी स्थापना राज्य कर्मचारी बीमा अधिनियम 1948 के तहत 24 फरवरी उन्नीस सौ इक्यावन को की गई थी, जिसका जो हेडक्वार्टर है वर्तमान में नई दिल्ली में स्थित है। ईएसआईसी दक्षिण एशिया के लिए आईएसएसए का संपर्क कार्यालय भी स्थित है। यह संपर्क कार्यालय भूटान, बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल, ईरान आदि में आईएसएसए के सदस्य संगठनों के साथ में सामाजिक सुरक्षा के लिए समन्वय करता है। अब इस योजना में हा-, हाल ही में क्या बदलाव किए गए हैं, हम इसकी जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। तो जून 2020 में 20 से भारत सरकार ने इस योजना के तहत जो योगदान दरें अर्थात जो प्रीमियम दरें हैं उन्हें कम किया है, और जो नियोक्ता यानी जो नियुक्ति देने वाले जो हैं उनका जो इसके अंदर जो योगदान है वो 4.75% से घटाकर 3.25% कर दिया गया है, और जो कर्मचारी हैं उनका योगदान 1.75% से घटा करके 0.75% कर दिया गया है। साथ ही ऐसे कर्मचारी जिनकी जो आय है एक सौ सैंतीस रुपये प्रतिदिन से कम है उन्हें योगदान के भुगतान से छूट प्रदान की गई है, अर्थात उन्हें किसी प्रकार का कोई भुगतान नहीं करना होगा। विश्व इस्पात एसोसिएशन की जो रिपोर्ट है उसमें बताया गया है कि भारत के इस्पात उत्पादन में लगभग पैंसठ परसेंट की गिरावट दर्ज की गई है। 24 मई 2020 को वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन ने वर्ल्ड स्टील रिपोर्ट जारी की और इस रिपोर्ट के अनुसार भारत में क्रूड स्टील में पैंसठ प्रतिशत की गिरावट दर्ज की गई है। अप्रैल 2020 के दौरान भारत का जो इस्पात उत्पादन है वो 3.13 मिलियन टन था। अप्रैल 2019 के अंदर इसकी बात करें तो यह 9.02 मिलियन टन उत्पादित उत्पादन किया गया था। मार्च 2020 के अंदर भारत को मा, मार्च 2019 की तुलना में 14 प्रतिशत इस्पात उत्पादन में गिरावट का सामना करना पड़ा। और इस रिपोर्ट के अंदर यह भी बताया गया है कि वैश्विक इस्पात उत्पादन में 13 प्रतिशत की गिरावट आई है। इसके अलावा अप्रैल 2019 के अंदर वैश्विक इस्पात उत्पादन 157.67 मिलियन टन था और अप्रैल 2020 में ये यही जो उत्पादन है वह घट करके 137.09 मिलियन टन रह गया, यानी कि लगभग 20 मिलियन टन से अधिक की इसके अंदर कमी गिरावट दर्ज की गई है। अब इस रिपोर्ट की मुख्य बातों के बारे में बात करें तो ऐसा पहली बार हुआ कि चीन में भी इस उत्पादन दर में गिरावट का सामना चीन को करना पड़ा और उसकी जो गिरावट है 1.7 परसेंट की गिरावट दर्ज की गई है। अमेरिका को 32 प्रतिशत की गिरावट का सामना करना पड़ा है। साथ ही साउथ कोरिया का जो स्टील प्रोडक्शन है उसमें 8.4 परसेंट की गिरावट आई है। यूरोपीय संघ, इसके अलावा फ्रांस, इटली, तुर्की, स्पेन, रूस, यूक्रेन, ब्राज़ील और अन्य जो वैश्विक इस्पात उत्पादक हैं उन्हें भी अपने उत्पादन में गिरावट का सामना करना पड़ा है। साथ ही हम राष्ट्रीय इस्पात नीति के बारे में बात कर लेते हैं तो भारत की जो इस्पात नीति है उसके अंतर्गत भारत वर्तमान में अपनी जो राष्ट्रीय इस्पात नीति है 2017 के तहत कार्य कर रहा है। इस नीति के तहत भारत को 2030 तक अपने इस्पात उत्पादन को 300 मिलियन टन तक बढ़ाना है और यह लक्ष्य रखा गया है। और इसका जो उद्देश्य है भारत को इस्पात में आत्मनिर्भर बनाना, साथ ही देश में वैश्व वैश्विक रूप से प्रतिस्पर्धी स्टील औद्योगिक उत्पादन को सुनिश्चित करना इसके प्रमुख उद्देश्य हैं। बी एस सिक्स की जो एल सेवन श्रेणी के उत्सर्जन मानदंडों को अधिसूचित किया गया है। 24 मई 2020 को सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने बी एस सिक्स के लिए एल सेवन सीरीज के जो उत्सर्जन मानदंड हैं उन्हें अधिसूचित किया गया। इस अधिसूचना के साथ ही देश में बी एस सिक्स्थ प्रक्रिया एल, एम और एन जो श्रेणी है उसके वाहनों के लिए पूरी कर दी गई है। यह उत्सर्जन जो मानदंड है वो क्वाड्रिसाइकिल के उत्पादन को प्रोत्साहित करेंगे। भारत में जो क्वाड्रिसाइकिल सेगमेंट लगभग दो साल पहले पेश किया गया था और इसका उत्पादन अभी पूर्ण रूप से शुरू नहीं किया गया है। अब क्वाड्रिसाइकिल जो साइकिल सेगमेंट है वो 2018 के अंदर वाणिज्यिक और निजी दोनों उपयोगों के लिए पेश किया गया था। अब ये है क्या, इसके बारे में बात करते हैं। तो एक ऐसा वाहन होता है जो थ्री व्हीलर के आकार का होता है, लेकिन वह चलता है चार पहियों से। तो मोटर व्हीकल एक्ट दो हज़ार सॉरी मोटर व्हीकल एक्ट उन्नीस सौ अट्ठासी के तहत क्वाड्रिसाइकिल को गैर परिवहन के रूप में डाला गया था। भारत में कार्गो परिवहन के लिए क्वाड्रिसाइकिल की जो अनुमति नहीं है और उन्हें जोरदार क्रैश टेस्ट से गुजरना पड़ता है और Bharat new vehicle safety assessment programme के सुरक्षा मानदंडों को भी इन्हें पूरा करना होता है। अब हम एल सेवन सीरीज की बात करते हैं तो ऐसे जो वाहन जिनका जो चौपहिया वाहन है यानी फोर व्हीलर्स हैं और जिनका जो वेट है वो 400 किलोग्राम से ज़्यादा है, उन्हें एल सेवन सीरीज के जो व्हीकल्स हैं उनमें रखा जाता है। शाही लीची और जर्दालू आम। भारत सरकार का जो डाक विभाग है और इसके साथ ही बिहार सरकार का जो बाग बागवानी विभाग है, इन्होंने मिलकर के लोगों के दरवाजे तक शाही लीची और जर्दालू आम को की आपूर्ति करने के लिए एक समझौता किया है। ध्यान देने की बात है कि कोविड नाइन्टीन के कारण राष्ट्रव्यापी लॉकडाउन में लीची और आम उत्पादकों को बाजार तक अपने उत्पादों को ले जाने में काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ा। अब हम शाही लीची के बारे में बात करें तो मई से जून तक उपलब्ध होने वाली शाही लीची की जो खेती है मुख्य रूप से बिहार के मुजफ्फरपुर और उसके आसपास के ज़िलों के अंदर की जाती है। और जो शाही लीची है इसकी खेती में लगभग पच्चीस हज़ार आठ सौ हेक्टेयर का क्षेत्र है वो शामिल किया गया है, जो प्रत्येक वर्ष लगभग तीन लाख टन का उत्पादन करता है। वर्ष 2018 के अंदर इस प्रसिद्ध शाही लीची को जीआई टैग भी प्रदान किया गया था। अब हम बात करते हैं जर्दालू आम के बारे में, तो यह बिहार के भागलपुर के अंदर उत्पादित किया जाता है, जो अपनी विशेष और अनोखी खुशबू के कारण दुनिया भर में प्रसिद्ध है और इस पर एक हल्की पीली परत और मिठास इसके अंदर पाई जाती है। जर्दालू आम को सबसे पहले खड़गपुर के जो महाराजा हैं रहमत अली खान बहादुर, उनके द्वारा भागलपुर क्षेत्र के अंदर लगाया गया था। वर्ष 2018 के अंदर जर्दालू आम को जीआई टैग प्रदान किया गया। ग्राहक जो है शाही लीची और जर्दालू आम को मंगाने के लिए जो ऑनलाइन वेबसाइट horticulture dot Bihar dot G O V dot I N पर ऑर्डर कर सकते हैं।
वर्ल्ड टर्टल डे यानी विश्व कछुआ दिवस। प्रत्येक वर्ष तेईस मई को विश्व कछुआ दिवस मनाया जाता है और इस वर्ष की जो इसकी थीम थी वह कछुओं और कछुओं के विषय पर ध्यान केंद्रित करना और ज्ञान को बढ़ाना। इस वर्ष की जो थीम थी, इसका जो उद्देश्य है वह कछुओं और उनके आवास के बारे में लोगों को जागरूक करना इसका उद्देश्य है। वर्ष 2000 के बाद से प्रत्येक वर्ष एक गैर लाभकारी संगठन है जिसका नाम अमेरिकन टॉर्टोइज रेस्क्यू है, वह विश्व कछुआ दिवस को उत्सव के रूप में आयोजित करता है। जो अमेरिकन टॉर्टोइज रेस्क्यू है उसे वर्ष 1990 के अंदर उसकी स्थापना की गई थी और इस वर्ष जो कछुआ विश्व विश्व कछुआ दिवस की बीसवीं वर्षगांठ भी, यानी इसको 20 वर्ष हो गए हैं इस इस दिवस को मनाते हुए। पुंटियस सैंक्टस तमिलनाडु के वेलनकन्नी में साइप्रिनिडे परिवार की जो ताजे पानी की एक छोटी मछली की एक नई प्रजाति है जिसे पुंटियस सैंक्टस का कहा जाता है, उसका पता लगाया गया है। इस मछली की जो पहचान है और उसका जो नामकरण है वो तमिलनाडु के कोल्लम में स्थित बीजेएम गवर्नमेंट कॉलेज के प्राणी विज्ञान विभाग के जो प्रमुख है मैथ्यूज प्लामुमित्तल प्लामुत्तिल जो हैं उनके द्वारा किया गया था। यह मछली अत्यंत छोटी होती है और जिसकी लंबाई मात्र सात सेंटीमीटर ही होती है। पुंटियस प्रजाति को स्थानीय रूप में केरल में पराल और तमिलनाडु में केंडे नाम से जाना जाता है। ये विश्व विशुद्ध रूप से ताज़े पानी की जो मछलियाँ हैं और हालांकि केरल और तमिलनाडु में जो पाई जाने वाली मछलियाँ हैं वो इस मछली में लगभग काफ़ी इस मछली के समान दिखाई देती हैं, लेकिन जो वेलंकनी के अंदर जो मछली पाई गई है वह जो शेष प्रजाति है उससे थोड़ा भिन्न है। तो अब इसकी शारीरिक विशेषताओं की बात कर लेते हैं। तो इसकी शारीरिक विशेषताओं में एक सबसे पहली बात इसका फैला हुआ मुंह है। इसके अलावा मैक्सिलरी बारबल्स और जो कि मुंह के पास में एक संवेदी अंग होते हैं, इनकी एक जोड़ी इसमें पाई जाती है। इसके अलावा 24 से 25 पार्श्व रेखा अनुमाप और 10 पूर्व पृष्ठीय अनुमाप इसके अंदर शामिल है, जो इसको अन्य जो मछलियां हैं इसी की सिमिलर प्रजातियों की उनसे डिफरेंट यानी अलग बनाती हैं। तो इसी के साथ हमारी आज की करंट अफेयर्स की क्लास के सारे टॉपिक्स कंप्लीट हैं और अब बारी है हमारे आज के प्रश्न की। हमारा आज का प्रश्न है, हाल ही में भारतीय मूल के किस अर्थशास्त्री को दक्षिण एशिया में विश्व बैंक में महत्वपूर्ण पद जलवायु परिवर्तन और आपदा प्रबंधन पर नियुक्ति दी गई है? आप अपना जवाब वीडियो को पॉज करके ढूंढ सकते हैं। तो इसका जो सही जवाब है वह है आभास झा। आभास झा जो है वो विश्व बैंक के अनुसार आभास झा अन्य जो प्रैक्टिस मैनेजर्स हैं उनके साथ में और इसके अलावा ग्लोबल सॉल्यूशंस ग्रुप्स उनके साथ मिलकर के कार्य करेंगे। और वो वर्ष 2001 के अंदर उन्होंने वर्ल्ड बैंक ज्वाइन किया था।
इस वे जो बांग्लादेश हैं, इसके अलावा भारत, भूटान, श्रीलंका, इनके जो बैंक कार्यालय हैं उनमें कार्यकारी निदेशक के रूप में कार्य कर चुके हैं और वर्तमान में उनके अधिकार क्षेत्र के अंदर इंडिया, बांग्लादेश, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, श्रीलंका, नेपाल और मालदीव्स इसके अंदर शामिल है। और इस टॉपिक पर और अधिक डिटेल्स आपको हमारे पिछले वीडियो के अंदर देखने को मिल जाएगी और इससे संबंधित अन्य जानकारियाँ आपको मिलेंगी और अन्य भी कई टॉपिक्स हैं, महत्वपूर्ण टॉपिक हैं जो कि आपको पिछले वीडियो में मिलेंगे। तो इसी के साथ हमारी आज की करंट अफेयर्स की क्लास समाप्त होती है। आपके सुझाव, आपके अमूल्य सुझाव जो हैं वो हम आमंत्रित करते हैं, तो आप उन्हें अपने कमेंट सेक्शन, वीडियो का जो कमेंट सेक्शन है उसके अंदर हम तक पहुंचा सकते हैं। धन्यवाद।